पापा आप कहाँ जा रहे हो?
बॉर्डर पर जंग छिड़ गई है बेटा, जाना पड़ेगा।
पापा आप तो कल ही रात को आए थे और आज इतने जल्दी चले भी जाइएगा।
जाना पड़ेगा बेटा, देश की रखवाली जो करना है।
सर आप बहुत जख्मी हो गए हो, बात मानिए यहाँ से पीछे हटना ही सही रहेगा।
यारा इंडियन आर्मी में कभी पीछे हटना नहीं सिखाया जाता। आज या तो मारूंगा या मरूंगा।
आज देखता हूँ किसमें ज्यादा ताकत है।
अब बता तू ज्यादा ताकतवर है या मैं?
भाई तुम इतना सीरियसली क्यों लड़ने लगते हो?
क्योंकि मुझे भी पापा की तरह इंडियन आर्मी ज्वाइन करनी है और दुश्मनों को सबक सिखाना है।
अरे अंकल आप कब आए?
अंकल चलिए घर में, पापा नहीं आए क्या?
नहीं बेटा, असल में आपके पापा
क्या हुआ पापा को?
वो जंग में लड़ते हुए शहीद हो गए।
मम्मी बॉर्डर में लोग लड़ते क्यों हैं?
जब दूसरे कंट्री के लोग हमारे कंट्री में घुसने की कोशिश करते हैं तो लड़ाई होने लगती है बेटा।
दूसरे कंट्री के लोग हमारे कंट्री में क्यों घुसते हैं मम्मी?
हमारे देश में कब्जा करने के लिए, ताकि वो ये देश चला सकें।
पर उनके पास ऑलरेडी अपना देश है ना, फिर वो क्यों घुसते हैं?
ये तो मुझे पता नहीं बेटा।
अगर वो लोग हमारे देश में घुसने की कोशिश नहीं करते तो बॉर्डर पे कभी लड़ाई नहीं होती, और जब लड़ाई नहीं होती तो आज हमारे पापा हमारे साथ होते हैं।
काश ऐसा हो पाता।
वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो में comment करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें।
और हाँ, चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
और bell icon दबाना ना भूलें।